नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने इस YouTube channel Roop Chandra tricky GS Guru में। फ्रेंड्स, आज की जो हमारी टॉपिक रहेगी वो जो है मूल कर्तव्य रहेगा और मोस्ट इम्पोर्टेंस जो है फैक्ट्स रहेगा। तो आइए देखते हैं हम लोग मौलिक कर्तव्य। मूल कर्तव्य मीन्स क्या होता है? मौलिक कर्तव्य, यानी जो है मूल कर्तव्य हमारा क्या है। तो दोस्तों, मूल कर्तव्य किसे कहते हैं? जो मूल कर्तव्यों का जो वर्णन किया गया है वो जो है भाग चार अनुच्छेद इक्यावन के का में जो है मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है। किसमें? भाग चार अनुच्छेद चौंतीस, ओ सॉरी, अनुच्छेद इक्यावन का का। और तो दोस्तों ये जो है मौलिक कर्तव्य, ये मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिया गया है, यानी जो है किस देश के संविधान से जो है मौलिक मूल कर्तव्य लिया गया है। तो जो मूल कर्तव्य है वो जो है भारतीय संविधान में रूस के, यानी सोवियत संघ रूस के संविधान से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? रूस के संविधान से लिया गया है। दोस्तों कुछ न कुछ चीजें हर एक देशों से लिया जा रहा था, जैसे नीति तत्व आयरलैंड के संविधान से, मौलिक अधिकार अमेरिका के संविधान से, तो तमाम जैसे जो है अच्छी अच्छी चीजें जो है ग्रहण की जा रही थी अन्य देशों के संविधान से। तो जो रूस था वो जो है क्या हो गया, रूठ गया। रूस जो है क्या हो गया, रूस जो है रूठ गया कि भाई हमारा भी कुछ कर्तव्य बनता है, हमसे भी जो है कुछ ले लीजिए। तो, तो रूठ गया, तो रूस हो गया क्या, रूस। तो भारत ने क्या, भारत के संविधान ने क्या किया, अमेरिका के संविधान से क्या, सॉरी रूस के संविधान से क्या ले लिया, मौलिक कर्तव्य ले लिया। रूठ गया तो कहो चलो भाई हमारा कुछ कर्तव्य बनता है, तो कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य कहाँ से ले लिया गया, जो है रूस के संविधान से ले लिया गया मौलिक कर्तव्य। आइए देखते हैं मौलिक कर्तव्य किसे कहते हैं। तो दोस्तों हम लोग जानते हैं कि भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान में आरंभ में नागरिकों के लिए, आरंभ में नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख नहीं था। तो दोस्तों जो मूल कर्तव्यों का उल्लेख प्रारंभ में नहीं था, लेकिन एक समिति गठित की गई थी, उस समिति का नाम क्या परीक्षाओं पूछा जाता है, स्वर्ण सिंह। स्वर्ण सिंह समिति के सुझाव पर, स्वर्ण सिंह समिति के सुझाव पर बयालीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, यहाँ छिहत्तर होना चाहिए, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत इसे जो है दोस्तों जोड़ा गया। यही जो है प्रारंभ में जो है संविधान में जो है दोस्तों मौलिक कर्तव्यों को उल्लेख नहीं किया गया था, लेकिन एक समिति गठित की गई जिसका नाम क्या था, स्वर्ण सिंह। स्वर्ण सिंह समिति के सुझाव पर जो है बयालीसवां संविधान संशोधन, एक संशोधन किया गया। तो कौन था संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जो है इसे जो है जोड़ा गया। प्रारंभ में मौलिक कर्तव्यों की संख्या दोस्तों जो है दस थी, यानी जो है शुरू में प्रारंभ में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी थी, दस थी। लेकिन जो है वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है, वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या जो है कितनी है, ग्यारह है। और जो है इक्यावन अनुच्छेद इक्यावन का के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों की संख्या जो है अब कितनी है, ग्यारह। पहले कितनी थी, दस, अब कौन है, अब कितनी है संख्या जो है, अब जो है ग्यारह संख्या है।
और दोस्तों ग्यारह जो ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य क्या था, यानी छह से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था, यही है ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य, ये बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है। और किस संविधान संशोधन द्वारा जो है ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया, तो ग्यारहवां ग्यारहवां जो ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य था अनुच्छेद इक्यावन के का के तहत छियासवें संविधान संशोधन यानी एट्टी सिक्स छियासवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 द्वारा जो है ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया। ये जो है सभी जितने भी अभिभावक हैं उनका कर्तव्य है कि अपने बच्चों को जो है छह से जो चौदह वर्ष के बच्चे उनको जो है शिक्षा की व्यवस्था कराए। तो जो है ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जो है जोड़ा गया। आइए देखते हैं दोस्तों कुछ और भी फैक्ट्स जो मूल कर्तव्य से संबंधित है। तो हम लोग थोड़ा नोट देखेंगे कि जापान के बाद, जापान के बाद भारत ऐसा दूसरा प्रजातांत्रिक देश है दोस्तों जिसके संविधान में मौलिक कर्तव्य का स्पष्ट उल्लेख किया गया है। ये जो है जापान के बाद भारत ही ऐसा है दूसरा प्रजातांत्रिक देश है जिसके संविधान में मौलिक कर्तव्यों का स्पष्ट जो है क्या किया गया है, स्पष्ट उल्लेख किया गया है। तो दोस्तों आइए देखते हैं वो जो ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं क्या क्या है। तो अनुच्छेद इक्यावन के अनुसार भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि ये जो है ग्यारह मौलिक का क्या कर्तव्य होगा, आइए देखते हैं। तो दोस्तों पहला क्या है, पहला है संविधान का पालन करें, पहला मौलिक कर्तव्य संविधान का पालन करें और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का क्या करें, आदर करें। यही दोस्तों संविधान का पालन करें, पहले जो है मौलिक कर्तव्य में क्या कहा गया है कि जो है संविधान का पालन करें और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का क्या करें, आदर करें। दूसरा क्या है, दूसरे मौलिक कर्तव्य में क्या कहा गया है दोस्तों, तो स्वतंत्रता के लिए, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखें। यही जो है स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में क्या रखें, उसे जो है संजोए रखें, संजोए रखें और उनका जो है क्या करें, और उनका जो है पालन करें। और क्या है दोस्तों, अब देखते हैं मौलिक कर्तव्य तीसरे, तीसरी, तीसरा, तीसरे में क्या कहा गया है, तीसरी बात है तो भारत की प्रभुता, प्रभुता मीन्स होता है, प्रभुता मतलब सर्वोच्च शक्ति होता है, यानी जो अंदर और बाहर से जो है एकदम हम क्या है, किसी के कहने काम नहीं करते हैं, हम लोग क्या है अंदर और बाहर से एकदम शक्तिशाली है। तो भारत की प्रभुता, एकता, जो एकता है, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें, उसे अक्षुण्ण बनाए रखें। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण बनाए रखें। चौथा क्या है मौलिक कर्तव्य, यही दोस्तों जो है चौथा मौलिक कर्तव्य क्या है, देश की रक्षा करें और बुलाए जाने पर राष्ट्र की क्या करें, राष्ट्र की सेवा करें। ये हमारा जो है क्या बनता है, ये सब हमारा दोस्तों कर्तव्य बनता है। यही देश की रक्षा करें और बुलाए जाने पर राष्ट्र की जो है क्या करें, सेवा करें। तो पांचवा मौलिक कर्तव्य आइए देखते हैं हम लोग, भारत की सभी लोगों में, भारत के सभी लोगों में समरसता, ये शब्द लिखा गया दोस्तों समरसता। समरसता मीन्स क्या होता है, जोड़ना, आपस में जोड़ना। यानी भारत के सभी लोगों में समरसता और भ्रातृत्व, यानी भ्रातृत्व मीन्स भाईचारा की भावना का विकास करें, जो धर्म, भाषा और क्षेत्र या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से परे हो दोस्तों।
तथा ऐसी प्रथाओं, तथा ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो। नहीं दोस्तों, आपस में भाईचारा बनाए रखें और ऐसी प्रथाओं को त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के क्या हैं, जो विरुद्ध हैं दोस्तों। तो ये जो है पांचवा मौलिक कर्तव्य था। अब देखते हैं हम लोग चौथे छठवां मौलिक कर्तव्य क्या है। हमारी सामाजिक संस्कृति, जो हमारी संस्कृति है, संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का दोस्तों महत्व समझे और उनका जो है परिरक्षण करें। जो हमारी संस्कृतियां हैं, सामाजिक संस्कृतियां हैं, उसका जो है गौरवशाली परंपरा को महत्व समझे दोस्तों और उनका जो है क्या करें, उनका जो है परिरक्षण करें। ये जो है छठवां मौलिक कर्तव्य था। तो सातवां मौलिक कर्तव्य और ये देखते हैं हम लोग क्या है। ये जो है प्राकृतिक पर्यावरण को जिसके अंतर्गत, प्राकृतिक पर्यावरण को जिसके अंतर्गत दोस्तों वन, झील, नदी और वन्य जीव है, रक्षा करें इनका और उसका जो है संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें दोस्तों। ये जो है सतवें जो है मौलिक कर्तव्य सतवा में कहा गया है। ये जो वन जीव है, झील है, नदी है, इन सब की जो है क्या करें हम लोग, रक्षा करें दोस्तों। ये हमारा कर्तव्य बनता है। ये करें हम ना करें, इसके मतलब हमारे खिलाफ जो है न्यायालय में जो है कार्रवाई नहीं की जा सकती है। ये जो है इसके यानी जो है नीति निदेशक तत्व और मौलिक कर्तव्य दोनों ऐसे हैं दोस्तों जिसके विरुद्ध न्यायालय में अपील नहीं की जा सकती। लेकिन दोस्तों इसके संबंधित जो कानून बनाए गए हैं, अगर उस कानून को उल्लंघन करेंगे आपको दंड दिया जाएगा। जैसे इसमें लिया गया है नदी, झील, वन जीव, इनकी जो है क्या करें हम लोग, इनके प्रति दया भाव रखें। यानी दोस्तों अगर किसी हम जीव को मार देते हैं तो उसके लिए कानून बनाया गया। ऐसा नहीं है कि हमारा कर्तव्य बनता है कि हम जीवों को मारे। भाई हमारा कर्तव्य बना करता है कि जो वन है, झील है, नदी है, वन जीव है, इनकी हम लोग क्या करें, रक्षा करें। लेकिन जो है आप अगर जीवों को मारेंगे तो इसके लिए कानून बनाया गया है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर के तहत जो है वन जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत अगर आप किसी जीव को मारोगे तो आपको दंडनीय अपराध के तहत जो है जेल की सजा हो सकती है। यानी जो है दोस्तों ऐसा नहीं है, हमारा कर्तव्य बनता है कि हम उसका कानून को उल्लंघन करें। जो नियम कानून बनाए गए हैं उसके खिलाफ जाओगे तो आपको जो है दंड दिया जाएगा। तो प्राकृतिक पर्यावरण जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव है, रक्षा करें और उसका जो है संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें। ये जो है सातवां मौलिक कर्तव्य था। आइए देखते हैं दोस्तों आठवां मौलिक कर्तव्य क्या है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें। ये वैज्ञानिक दृष्टि से, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का क्या करें, विकास करें। नौवां मौलिक कर्तव्य क्या है दोस्तों? नौवां मौलिक कर्तव्य ये सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखे और हिंसा से दूर रहे। सार्वजनिक मीन्स क्या होता है, जो सरकार की संपत्ति होती है, यानी जो सरकार ने जिसको बनाया है, सार्वजनिक संपत्ति क्या करें, सुरक्षित रखें और जो हिंसा से, यानी जो है लड़ाई झगड़ा से क्या रहे, दूर रहे। तो ये था तो है मौलिक नौवां मौलिक कर्तव्य। अब देखते हैं भैया हम लोग दसवां मौलिक कर्तव्य क्या है। तो दसवां मौलिक कर्तव्य क्या है, व्यक्तिगत, व्यक्तिगत और व्यक्तिगत मतलब निजी, व्यक्तिगत और सामूहिक, सामूहिक मतलब सब सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में, सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की, उत्कर्ष की और उत्कर्ष की ओर, उत्कर्ष माने आगे की ओर, उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए उपलब्धि की, उपलब्धि की नई ऊंचाइयों तक दोस्तों, नई ऊंचाइयों को क्या कर ले, छू ले।
ये जो है दसवां मौलिक कर्तव्य क्या कहता है कि मतलब व्यक्ति मतलब निजी, व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष यानी आगे की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें दोस्तों, जिससे राष्ट्र क्या हो, राष्ट्र जो है निरंतर बढ़ते हुए उपलब्ध की नई ऊंचाइयों को छू ले। अब देखते हैं ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जो जोड़ा गया था छोटे बच्चों के लिए छह से चौदह वर्ष बच्चों निःशुल्क शिक्षा व्यवस्था करवाए, यानी जो छह से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के माता पिता और संरक्षक उन्हें जो है शिक्षा के अवसर प्रदान करें। ये था दोस्तों ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य। थोड़ा हम लोग नोट में देखें जो मोस्ट इंपॉर्टेंस है कि भारत में जिस प्रकार राज्यों के लिए नीति निषेध तत्व है, जिस प्रकार नीति निषेध तत्व है, उसी प्रकार नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्य है दोस्तों। दोनों का पालन स्वेच्छा पर निर्भर है, यानी स्वेच्छा मतलब स्वयं, स्वेच्छा अपने ऊपर करता है, दोनों का पालन स्वेच्छा पर निर्भर है, उसके लिए कोई विधिक बाध्यता नहीं है, मतलब कोई कानूनी बाध्यता नहीं है। अर्थात कोई नागरिक मौलिक कर्तव्य का पालन नहीं करता है तो उसे किसी दंड से दंडित नहीं किया जा सकता। नहीं जो है दोस्तों स्वेच्छा से मतलब जो नीति तत्व है और मौलिक कर्तव्य दोनों को, दोनों का पालन स्वेच्छा पर निर्भर करता है, अपने ऊपर निर्भर करता है, उसके लिए कोई, कोई कानूनी बाध्यता नहीं है। अर्थात कोई नागरिक मौलिक कर्तव्य का पालन नहीं करता है तो उसे जो है दंड से दंडित नहीं किया जा सकता, कानूनी रूप से दंडित नहीं किया जा सकता दोस्तों। लेकिन उससे संबंधित जो कानून बनाए गए हैं, अगर आप कानून का उल्लंघन करोगे तो उसे दंड तो दिया ही जाएगा भाई। तो ये था दोस्तों आज का जो है हमारा ये जो है मौलिक कर्तव्य। आपको जो है वीडियो मौलिक कर्तव्य का कैसा आया, अगर वीडियो पसंद आया हो तो हमें जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।